Hello friend, स्वागत है आपको Hindi Bangla World चैनल पे। फ्रेंड्स, आज मैं जो वीडियो लेकर आया हूँ आपके लिए, बहुत बड़ा अपडेट आया है जो एनआरसी की तरफ से। तो फ्रेंड्स, जिस दिन अमित शाह ने अमित शाह ने भाषण दिया था एनआरसी के बारे में, उसी दिन हिमंत बिश्व शर्मा जो हमारा मंत्री है, उन्होंने क्या कहा है मैं आपको डिस्कस कर रहा हूँ इसी वीडियो पे। तो फ्रेंड्स, फुल डिटेल्स विस्तार से जानने के लिए वीडियो को लगातार देखते रहिए। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, मैंने आपके सामने ओपन कर लिया हूँ जो टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक मैंने आपको सामने ओपन कर लिया हूँ, आप भी देख सकते हो। N R C flawed dismiss it Assam मंत्री टू सेंटर। जो एनआरसी ये एक मतलब खारिज कर दिया जाएगा, इस इसके बारे में कहा है। Guwahati on the day Home Minister Amit Shah announce a country wide N R C. Assam Finance Minister Himanta Biswa Sarma said that the state government has requested the central to reject the final updation in National Register of Citizen in the state. Addressing a press conference here, the senior B J P member said there were many flaws in the updates N R C which was published on August thirty-first this year, as the mammoth exercise was carried out unilaterally by the then by the then N R C state coordinator Pratik Hajela. तो इसमें कहा गया है जो हमारा जो थर्टी फर्स्ट अगस्त को जो एनआरसी का फाइनल लिस्ट आउट हुआ है असम पे, तो जो हिमंत बिश्व शर्मा है उन्होंने कहा है कि जो final NRC list out हुआ है, मतलब हमारे जो असम की प्रीवियस जो कोऑर्डिनेटर था प्रतीक हजेला, आप सबको पता ही है, प्रतीक हजेला ने एक तरफा यानी कि एक तरफा रिजल्ट आउट किया है। ठीक है, मान लीजिए कि उन्होंने वो लोग बोल रहे हैं कि सांप्रदायिक किया है उन्होंने। ठीक है, आप लोग समझ सकते हो, ये देखने के बाद आप भी समझ सकते हो इसमें क्या लिखा हुआ है। और फ्रेंड्स, जिन लोगों का एनआरसी पे नाम आया है उन लोगों को बहुत दिक्कत फिर से होने वाला है। कैसे होने वाला है मैं आपको बता रहा हूँ, इसी वीडियो पे बता रहा हूँ, आप वीडियो को स्किप मत कीजिए। The Assam government has not accepted the N R C. There were Ineligible people who are included. While score of genuine Indian citizens were excluded, the government of Assam and B J P have requested the Home Minister to reject this N R C. He added he clarified that a written communication has been sent to the center on the issue. The Assam government favor on one N R C with one cut-off date for the entire country, Sharma added. उनका कहना है कि असम गवर्नमेंट का कहना है कि असम गवर्नमेंट को गवर्नमेंट ने एक्सेप्ट नहीं किया है एनआरसी को, और जो हमारा मंत्री है उन्होंने चिट्ठी लिखा है, होम मिनिस्टर को चिट्ठी लिखा है कि वो एक्सेप्ट नहीं करने के लिए, एनआरसी को रिजेक्ट करने के लिए, ठीक है। उन्होंने और भी कहा है there were ineligible people who were include. उनका मतलब जो लोगों का एनआरसी पे नाम आया है, मतलब इनएलिजिबल पीपल का नाम आया है, मतलब वो असम का नहीं है, इनएलिजिबल मतलब एलिजिबल नहीं है, असम का नहीं है। उनका कहना का मतलब है कि जिन लोगों का नाम नहीं आया है उन लोग उन लोगों के लिए परेशान हो रहा है, और जिन लोगों का नाम आया है वो प्रतीक हाजेला ने दूसरा व्यक्ति को इंक्लूड कर दिया है एनआरसी पे, ठीक है। मतलब साफ तौर से ऐसा ही लिखा है, मैं जैसा लिखा हूँ ऐसा ही कह रहा हूँ। ये न्यूज़ चैनल से मुझे वेबसाइट से मिला है रिपोर्ट, टाइम्स ऑफ इंडिया, आप जाके देख सकते हो। After so much time and money spent in the process, how can it be dismissed? What's the guarantee there that if N R C process get excluded again there will be no fault. उन्होंने कहा है अगर असम पे जैसी तरह चल रहा है उसी तरह हर स्टेट में होना ज़रूरी है, हर स्टेट में इसी तरह होना चाहिए। उन्होंने और भी कहा है, Criticising the previous N R C state coordinator Prateek Hajela, the minister alleged that the entire exercise was carried out unilaterally, keeping the state government aside. उन्होंने कहा है मतलब पहले जो एनआरसी हुआ था वो एनआरसी प्रतीक हाजेला ने मतलब जो एनआरसी रिजल्ट आउट किया है थर्टी फर्स्ट अगस्त, यानी कि thirty first August two thousand nineteen, या उसके बाद एक लिस्ट आउट हुआ था फाइनल लिस्ट, वो फोर्टीन अगस्त टू थाउजेंड नाइनटीन। तो उनका कहना कि कहने का मतलब ये है जो प्रतीक हाजेला है उन्होंने सांप्रदायिक किया है, ठीक है। वो तो अभी नहीं है, वो पहले का कोऑर्डिनेटर था, लेकिन फ़िलहाल जो कोऑर्डिनेटर आया है वो तो दूसरा दूसरा व्यक्ति है। उन्होंने ऐसा कुछ लिखा है जो हमारा मंत्री हिमंत बिश्व शर्मा है। टाइम्स ऑफ इंडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आप वेबसाइट में जाके देख सकते हो किस तरह किस तरह लिखा हुआ है। तो तो फ्रेंड्स, N R C मतलब बहुत दिन दिन से चल रहा है, लेकिन फ़िलहाल तो एन आर सी ख़त्म होने वाला है। मतलब जिन लोगों का नाम नहीं आया है, जिन लोगों का नाम आया है, मतलब सब एक जैसे फिर से हो गया है, फिर से एन आर सी का ज़रूरत नहीं है। ठीक है, रिपोर्ट्स के मुताबिक मैं आपको बता रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसे लगे comment में ज़रूर बताना। वीडियो को एक लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके रखिए। और फ्रेंड्स, जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करके रखा है उन लोगों को मेरे तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं और एक वीडियो लेकर, तब तक के लिए गुड बाय।